Hello bacho, कैसे हो आप सब? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आप सबका अपना चैनल ConceptWallah में। आज के इस video में हम लोग पढ़ने वाले हैं the human eye and the colourful world के top 25 most important mcq questions for cbse 2021। इस video में हम लोग पूरा revision करने वाले हैं इस पूरे chapter का, और साथ ही साथ एवरी टॉपिक को कवर किया गया है। तो video को पूरा अंत तक देखिएगा, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस डाले गए हैं टॉप 25। तो इस video को हम लोग चलो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the muscular diaphragm that controls the size of pupil. Clear है, सबको याद होगा ये मस्कुलर डायफ्राम जो साइज ऑफ प्यूपिल को कंट्रोल करता है, क्या होता है वो? वो होता है हमारा iris. Iris controls the size of pupil. Pupil क्या करता था? वो अमाउंट ऑफ लाइट को रेगुलेट करता था। सिलियरी मसल वो फोकल लेंथ को एडजस्ट करता था। कॉर्नियर मैक्सिमम refraction यहीं से होते थे, और रेटिना ये स्क्रीन होता था जहाँ पे हमारा इमेज बनता था। क्लियर है, आया समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, having two eyes facilitates in. दो आंख होने का क्या फैसिलिटीज हैं, इसके बारे में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया था, आप लोग को याद होगा क्या? Increasing the field of view, सही है। ब्रिंगिंग थ्री डायमेंशनल व्यू, ये बात भी बताई गई थी। Developing the concept of distance and size, ये भी बात हमारा सही है, यानी ऑप्शन डी जो है हमारा वो सही हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आया समझ में अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the black opening of the aqueous humour and the lens is. Black opening of the aqueous humour और लेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, इस बारे में भी बात हुई थी। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं प्यूपिल। क्या बोलते हैं हम लोग? Black opening of the hole, उसको हम लोग बोलते हैं प्यूपिल। ये क्या करता था? अमाउंट ऑफ लाइट को रेगुलेट करता था, हमें कितने लाइट की जरूरत है इमेज को फोकस करने के लिए रेटिना पे। क्लियर है, आ रहा है समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, near and far point of a young person normal eye respectively are. तो इसके बारे में बात हुई थी कि नियर पॉइंट क्या होता है 25 सेंटीमीटर, और फार पॉइंट क्या होता है इन्फिनिटी, यानी कि ऑप्शन सी जो है ये हमारा क्या है, सही है। आ रहा समझ में? याद होगा आप लोग को ये भी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the defect of vision in which the person is able to see distinct object distinctly but can not see nearby object. Nearby object उन्हें दिखाई नहीं देता है और दूर की ऑब्जेक्ट उन्हें क्लियर दिखाई देता है, ऐसे डिफेक्ट को हम लोग क्या बोलते थे? हाइपर मेट्रोपिया या फार साइटेडनेस या उसको लॉन्ग साइटेडनेस भी बोलते हैं। इसके बारे में भी बात हुई थी। फार साइटेडनेस क्यों बोला जाता था? क्योंकि इमेज जो बनता था वो रेटिना के बाद जाके बनता था, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते थे? फार साइटेडनेस, यानी ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है, आ रहा समझ में?
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ability of eye lens to adjust its focal length to form sharp image of the object at varying distance on the retina is. तो एबिलिटी ऑफ आई लेंस को एडजस्ट करने की एबिलिटी को हम लोग क्या बोलते थे? पावर ऑफ अकोमोडेशन। क्या बोलते थे? Power of accommodation of eye. याद होगा आप लोग को, ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पे सही है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, myopia and hypermetropia can be corrected by. ये भी चीज आप लोग पढ़े हैं, याद भी होगा आप लोग को। मायोपिया क्या होता था? जिसमें दूर की चीजें हमें दिखाई नहीं देती थी, इमेज पहले ही बन जाती थी, तो हमें क्या करना पड़ता था? डाइवर्ज करना पड़ता था। डाइवर्जिंग लेंस यानी कि कौन सा लेंस यूज करते थे वहां पे? Concave lens. हाइपरमेट्रोपिया में दूर जाके बनता था तो उसको कन्वर्ज करके कहाँ पे लाना पड़ता था? रेटिना पे। यानी यहाँ पे कौन सा लेंस यूज करते थे हम लोग? Convex lens. तो कनकेव और कन्वेक्स यानी ऑप्शन बी जो है हमारा वो क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आ रहा है समझ में? आसान है अभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, bifocal lens are required to correct. इसके बारे में भी हम लोग बात किए थे कि प्रेस बायोपिया अगर बहुत दिनों तक कैरी ऑन हो जाता है तो उसमें क्या होता है कि वो मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया दोनों का रिजल्टेंट हो जाता है, यानी यहाँ पे दोनों लेंस यूज करने पड़ते हैं, कनकेव और कन्वेक्स। ऊपर में हम लोग किसका यूज करते थे? ऊपर में हम लोग यूज करते थे कनकेव का और नीचे में यूज करते थे कन्वेक्स का। याद होगा आप लोग को। तो ऐसे लेंस को हम लोग बोलते थे क्या? बाईफोकल लेंस। और ये कहाँ यूज होता था? प्रेस बायोपिया में। क्लियर है? ऑप्शन डी ये हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the defective eye of a person has near point zero point five and far point three metre, the power, the power far corrective lens required for. तो यहाँ पे करेक्टिव लेंस की क्या, कौन सी करेक्टिव लेंस की जरूरत होगी? पहला रीडिंग पर्पस, रीडिंग पर्पस यानी नियर साइटेडनेस, यानी यहाँ 25 सेंटीमीटर होता था नियर पॉइंट, लेकिन यहाँ पे कहाँ चला गया है क्वेश्चन के अनुसार 0.5। तो ये हाइपरमेट्रोपिया का क्वेश्चन हो गया। तो हाइपरमेट्रोपिया के लिए हमने क्या बोला था कि हाइपरमेट्रोपिया के लिए हमें क्या करना है, हमें यू को कितना लेके चलना है, माइनस ट्वेंटी फाइव, भी कितना दे दिया यहाँ पे 0.5, ये मीटर है, इसको सेंटीमीटर को भी, इसको मीटर को सेंटीमीटर में बदलिएगा तो माइनस फिफ्टी मीटर आ जाएगा। अब हमें यहाँ पे लेंस है तो लेंस फार्मूला यूज कर लेंगे। लेंस फार्मूला क्या होता था, one by V minus one by U equal to one by F. तो वन बाई वी कितना हो जाएगा, one by minus fifty minus one by U कितना हो जाएगा, minus twenty five is equal to one by F. Fifty twenty five calcium कितना हो जाएगा आपका फिफ्टी, ऊपर में चला जाएगा माइनस वन है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, तो यहाँ पे प्लस टू आ जाएगा वन बाई एफ। तो ये माइनस वन प्लस टू कितना हो जाएगा, plus one by fifty equal to one by F. तो एफ आपका कितना आ जाएगा, फिफ्टी सेंटीमीटर। आया क्लियर है? तो फोकल लेंथ आपका यहाँ पे कितना आ गया, फिफ्टी सेंटीमीटर। तो अब हम लोग को पावर चाहिए, क्योंकि डायप्टर आप लोग को दिख रहा होगा यूनिट, तो पावर चाहिए। तो पावर इक्वल टू क्या होता था, वन बाई एफ, और एफ किसमें लेते थे हम लोग, मीटर में। तो फिफ्टी सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे तो ये कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि वन बाई जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि ये कितना हो जाएगा, वन को हम लोग टेन कर देते हैं और जीरो पॉइंट फाइव को फाइव, तो फाइव टू जा टेन, यानी कि टू डायोप्टर। तो पहला का हो जाएगा टू डायोप्टर। फिर सेकंड वाले को सॉल्व करेंगे। सेकंड वाला किसके लिए चाहिए, सीइंग डिस्टेंट ऑब्जेक्ट, दूर के ऑब्जेक्ट के लिए। तो यहाँ पे कौन सा होगा, मायोपिया का केस आएगा, और मायोपिया का केस आएगा तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे यू को हमें क्या लेना पड़ता था, इन्फिनिटी, और v कितना है यहाँ पे, v है थ्री मीटर। तो फिर वही कौन सा formula, lens formula, one by V minus one by U is equal to one by F. V किस में होगा, माइनस में, ये भी माइनस में, तो हो जाएगा आपका one by minus three minus one by minus infinity is equal to one by F. One by infinity हो जाएगा आपका जीरो, तो ये हो जाएगा minus one by three minus zero equal to one by F. तो हो जाएगा one by F is equal to minus one by three, यानी कि आपका आ जाएगा F is equal to three minus three metre. ये माइनस रहेगा, रेसिप्रोकल लेंगे तो एफ ऊपर जाएगा, यहाँ से थ्री ऊपर जाएगा तो माइनस थ्री। तो यहाँ पे फोकल लेंथ माइनस थ्री आ गया, आ गया। अब फोकल लेंथ माइनस थ्री आया, हमें क्या चाहिए, पावर। पावर चाहिए तो हमें क्या करना होगा, P equal to one by F. तो वन बाई एफ करेंगे तो वन बाई थ्री, यानी कि minus one by three dioptre. Clear है, आ रहा समझ में? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन आपका पहले का आया था प्लस टू डायोप्टर और दूसरे का आ जाएगा वन बाई थ्री। ये वन बाई थ्री है, वन थर्टीन नहीं है, ये ऑप्शन वन बाई थ्री है। क्लियर है? तो ऑप्शन बी जो है हमारा सही हो जाएगा। प्लस टू डायोप्टर आया था फर्स्ट केस में और सेकंड केस में कितना आया हमारा, minus one by three dioptre. दोनों केस क्लियर है। पहले वाला केस हमारा हाइपरमेट्रोपिया का था तो वहाँ पे यू को माइनस ट्वेंटी फाइव लेके चलना था। सेकंड केस मायोपिया का है तो वहाँ पे यू को माइनस इन्फिनिटी लेके चलना है, वी को नेगेटिव लेके चलना है, लेंस फार्मूला यूज़ करना है, लास्ट में हमें पावर का फार्मूला यूज़ करना है, P equal to one by F. और एफ को किस में लेके चलना था, मीटर में, तो यहाँ पे यूनिट हम लोग का ऑलरेडी मीटर है तो मीटर डायरेक्ट पुट कर देंगे हम लोग। और यहाँ पे ऑप्शन जो है वो वन बाई थ्री है, ना कि थर्टीन है। क्लियर है? कोई दिक्कत आया समझ में? क्लियर है न्यूमेरिकल आप लोग को?
अच्छा था, आसान था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the image formed on the retina of the human eye is. तो human eye के जो रेटिना पे इमेज बनते हैं वो एक्चुअली में इंटरसेक्शन होता है, तो एक्चुअली में यानी कि रियल, और रियल इमेज हमेशा कैसा होता है, इन्वर्टेड, यानी कि ऑप्शन बी जो है हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत इसमें? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, when the white light enters prism it gets split into its constituent colour, this is due to. ये क्यों होता है? क्योंकि हमें पता है डिफरेंट कलर के जो लाइट होते हैं उनके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, अलग अलग होता है। Different refractive index for different wavelength of each colour, जो पहला ऑप्शन है वो हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है? वेवलेंथ अलग अलग कलर के लिए जो वेवलेंथ होता है उनके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, अलग अलग होता है, यानी different refractive index for different wavelength of each colour. Red के लिए अलग होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और ब्लू के लिए अलग होगा, वायलेट के लिए अलग होगा, इसलिए वो क्या होते हैं, स्प्लिट कर जाते हैं। और इस फिनोमिना को हम लोग क्या बोलते थे, याद होगा आप लोग को, इस फिनोमिना को हम लोग बोलते थे डिस्पर्जन। क्या बोलते थे? डिस्पर्जन। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the air layer of atmosphere whose temperature is less than the hot layer behave as. तो टेम्परेचर अगर कम है यानी कि कोल्डर, और इसके बारे में बहुत अच्छे से डिस्कस किया गया था कि कोल्डर एयर क्या होते थे, डेंसर होते थे, किससे, हॉटर एयर से। क्लियर है? तो कोल्डर एयर है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मीडियम क्या हो जाएगा इनका, डेंसर। क्लियर है? ऑप्शन ए हमारा ये सही हो जाएगा। और हॉटर मीडियम का, हॉटर एयर का मीडियम कैसा होगा, रेयरर होगा। क्लियर है? याद रहेगा आप लोग को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या बोल रहा है, refraction of light by the earth atmosphere due to variation in air density is called. तो refraction of light by earth atmosphere, इसको क्या बोलते थे हम लोग, atmospheric refraction. ऑप्शन डी जो है हमारा सही है। बहुत अच्छे से बात किए थे कि एटमॉस्फेयर में डिफरेंट लेयर्स होते हैं जिसकी वजह से अलग-अलग लेयर की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग-अलग होती थी, इस वजह से जो लाइट आती है वो हर बार क्या करती है, रिफ्रैक्ट करती है, और इस फिनोमिना को हम लोग क्या बोलते हैं, atmospheric refraction. क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, deflection of light by minute particles and molecules of the atmosphere in all direction is called. अब इस फिनोमिना को हम लोग क्या बोलते थे, इस फिनोमिना को हम लोग बोलते थे स्कैटरिंग। लाइट को क्या करना, अलग-अलग दिशाओं में बिखर जाना, जब वो पार्टिकल से क्या होता था, टकराता था, इस फिनोमिना को हम लोग क्या बोलते थे, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। क्लियर है? तो ऑप्शन बी इसका हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, one can not see through the fog because फॉग के थ्रू हम लोग देख नहीं पाते हैं, क्यों? क्योंकि फॉग के थ्रू जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या होते हैं, स्कैटर्ड हो जाते हैं। लाइट के जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, स्कैटर्ड हो जाते हैं। अभी हमने पढ़ा ना कि लाइट क्या होते हैं, स्कैटर हो जाते हैं डिफरेंट डायरेक्शन में जब वो किसी पार्टिकल से टकराते हैं। तो फॉग भी एक क्या है, पार्टिकल से, जब उसके साथ टकराता है तो लाइट पूरी तरह से स्कैटर हो जाता है, तो इस वजह से हम लोग चीज़ों को देख नहीं पाते हैं। यानी कि ऑप्शन डी जो है light is scattered by droplets, वो हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है, आया समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन 16 क्या है, a person can not see distinctly objects kept beyond 2 metre, this defect can be corrected by using a lens of power. तो यहाँ पे डिस्टेंट ऑब्जेक्ट की बात की जा रही है, तो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट की अगर बात की जा रही है तो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट क्या, यानी कि मायोपिया की बात की जा रही है। मायोपिया की बात की जा रही है तो मायोपिया के लिए हमें पता है यू को क्या लेके चलना है, इन्फिनिटी, और वी कितना है आपका, माइनस टू मीटर। अब हमें लेंस का पावर चाहिए, यानी कि फोकल लेंथ पता होगा तभी पावर निकलेगा, और फोकल लेंथ के लिए यहाँ पे लेंस फार्मूला, लेंस फार्मूला यानी कि one by V minus one by U is equal to one by F. One by V यानी कि आपका कितना हो जाएगा, one by minus two, U यानी कि infinity is equal to one by F, ये हो जाएगा minus one by two, one by infinity यानी कि zero is equal to one by F. अब हमें एफ चाहिए तो रेसिप्रोकल ले लेंगे दोनों तरफ, तो इधर रेसिप्रोकल लेंगे तो एफ इक्वल टू हो जाएगा माइनस टू मीटर। अब हमें पावर चाहिए तो पी इक्वल टू क्या होता है, वन बाई एफ, और एफ किस में होना चाहिए, मीटर में होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। और एफ कितना आ गया है हमारा, माइनस टू, सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा minus zero point five, one को टू से डिवाइड करेंगे तो फाइव, और डेसिमल आ जाएगा ऊपर में यानी कि माइनस जीरो पॉइंट फाइव, और पावर का यूनिट क्या होता है, डायोप्टर, यानी कि ऑप्शन आपका बी जो है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 है, a prism ABC with BCS base is placed in different orientations, a narrow beam of white light is incident on the prism as shown in the figure. In which of the following cases after dispersion the third colour from the top corresponds to the colour of sky. तो third colour from the top और स्काई का कलर यानी कि ब्लू का बात कर रहा है। अब हम लोग नॉर्मली अगर बात करें अगर सीधे प्रिज्म की, तो ये हमारा सीधा प्रिज्म होगा। सीधा प्रिज्म होगा, जब हम लोग लाइट को ऐसे लेके जाएंगे तो ये पैरेलल जाएगा और ये क्या करेगा, सेवन कलर में टूटता था, और सेवन कलर क्या होता था, विब्जियोर। तो विब्जियोर को आप लिखिएगा तो थर्ड कलर आपका क्या है, ब्लू है, है नहीं है। और ये ब्लू कहाँ से चाहिए, अब अगर सीधा प्रिज्म होता था तो नीचे से थर्ड पे आता था, हमें ऊपर से चाहिए तो प्रिज्म को क्या कर देंगे हम लोग, उल्टा कर देंगे। अगर प्रिज्म को उल्टा करेंगे और लाइट रे को लेके आएंगे तो ये टूटेगा ऐसे, तो ये आपका भी, फिर आई, फिर बी, तो थर्ड पे विब्जियोर आएगा, यानी उल्टा प्रिज्म लेना हमें, बी सी को ऊपर लेके जाना है, यानी कि ऑप्शन बी जो होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है ना, आ रहा है समझ में?
जब हम लोग सीधा प्रिज्म रखे थे तो नीचे से विबजियोर बनता था, बेस से बनता था ना। अब हमें ऊपर से चाहिए तो प्रिज्म को क्या कर देना है, उल्टा कर देना है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 है, at noon the sun appears white as. तो नून के दौरान सन वाइट क्यों अपीयर होता है? तो हमें पता है नून के दौरान सन क्या होता है, जस्ट एबव our head, यानी कि हमारे अर्थ सरफेस से सबसे नज़दीक होता है, और सबसे नज़दीक होता है तो उसके लाइट सबसे कम स्कैटर्ड होते हैं, और सबसे कम जब लाइट स्कैटर्ड होंगे तो लाइट हमें कैसा दिखाई देगा, तो हमें वाइट लाइट दिखाई देगा। जब स्कैटर्ड होंगे तब तो डिफरेंट कलर्स दिखाई देते थे ना, यहाँ पे बहुत कम स्कैटर्ड हो रहा है इसलिए वो कैसा दिखाई दे रहा है, वाइट। तो ऑप्शन ए जो है लाइट इज लीस्ट स्कैटर्ड, वो हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है? रीजन क्लियर है, क्योंकि हमारे अर्थ से सबसे नज़दीक होता है और दूरी कम होने की वजह से वो बहुत कम स्कैटर्ड होता है और इस वजह से वो कैसा दिखाई देता है, वाइट अपीयर होता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 है, twinkling of star is due to atmospheric. तो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार की किसकी वजह से होता था, atmospheric refraction की वजह से। डिफरेंट लेयर्स के डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होते थे तो रिफ्रैक्शन होता था, तो बार बार लाइट को मुड़ना पड़ता था, इस वजह से वो क्या होता था, एक ट्विंकल होता था, इस वजह से हमें स्टार ट्विंकल होता हुआ दिखाई देता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ड्यू टू atmospheric refraction. किसके द्वारा, different layers of varying refractive index atmosphere के, यानी ऑप्शन बी जो है आपका सही हो जाएगा, refraction of light by different layers of varying refractive indices. Clear है? ये बात हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर रखे हैं। एटमॉस्फेयर के जो लेयर्स होते हैं उनके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग-अलग होते हैं, अलग-अलग होने की वजह से लाइट बार-बार क्या होता है, स्कैटर हो जाता है, इस वजह से वो स्टार जो होता है वो कैसा होता दिखाई देता है, ट्विंकल होता दिखाई देता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 है, the clear sky appears blue because. क्यों होता है? क्योंकि हमें पता है एटमॉस्फेयर में गैस मॉलिक्यूल्स होते हैं, एयर मॉलिक्यूल्स होते हैं, एयर मॉलिक्यूल्स बहुत छोटे होते हैं। अब छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं तो लाइट छोटे मॉलिक्यूल्स के द्वारा कौन सा लाइट स्कैटर होता है, स्मॉलर वेवलेंथ वाला, और स्मॉलर वेवलेंथ यानी कि कौन सा लाइट विजिबल होगा, ब्लू लाइट। तो इसका आंसर क्या होगा, blue light gets absorb by the atmosphere, नहीं, ultraviolet radiations are absorb, violet and blue lights get scattered more than lights of all other colours by the atmosphere. यानी ऑप्शन आपका जो सी है वो आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। वायलेट और ब्लू लाइट सबसे ज़्यादा स्कैटर्ड होंगे तो हमें कैसा कलर विजिबल होगा, ब्लू कलर। क्यों? क्योंकि ये शॉर्टर वेवलेंथ वाले लाइट हैं। क्लियर है ना? स्मॉलर पार्टिकल्स के द्वारा शॉर्टर वेवलेंथ वाले लाइट ज़्यादा स्कैटर होंगे, और शॉर्टर वेवलेंथ किसके हैं, वायलेट और ब्लू के, इसलिए वो सबसे ज़्यादा स्कैटर होंगे। ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन 21, the danger signal installed at the top of tall building are red in colour. This can easily be seen from a distance because among all other colours red light. तो हमें पता है कि रेड लाइट की वेवलेंथ और स्पीड दोनों ज़्यादा होती है, और ये भी चीज़ पता है कि स्कैटरिंग जो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वेवलेंथ के।
यानी कि जिसका वेवलेंथ ज़्यादा है उसकी स्कैटरिंग कम होगी। अगर स्कैटरिंग कम होगी तो वो लाइट हमें क्लियरली दिखाई देगी, कहाँ तक, दूर तक भी। इस वजह से हमें red signal, sorry danger signal होता है वो रेड साइन से बना होता है, ताकि वो बिना स्कैटर्ड हुए लॉन्ग डिस्टेंस तक भी वो क्या हो सके, विजिबल हो सके। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा इस स्कैटर्ड लीस्ट बाय स्मोक और फोग। ये कम स्कैटर्ड होगा। क्यों कम स्कैटर्ड होगा? क्योंकि हमें पता है scattering is inversely proportional to wavelength, और वेवलेंथ ऑफ रेड जो होता है वो क्या होता है, मैक्सिमम होता है। अगर मैक्सिमम होगा तो स्कैटरिंग कम होगा, तो लीस्ट स्कैटर्ड होगा तो ज़्यादा दूर तक हमें विजिबल होगा। क्लियर है, आ रहा है समझ में? चलिए नेक्स्ट 22 है, the bluish colour of water in deep sea is due to, तो Scattering of light की वजह से ही ब्लू होगा, क्योंकि वाटर के जो पार्टिकल्स हैं वो स्मॉलर पार्टिकल्स हैं, वहाँ पे लाइट जो स्कैटर होगा वो शॉर्टर वेवलेंथ वाले होंगे, और शॉर्टर वेवलेंथ वाले लाइट अगर स्कैटर होंगे तो कैसा लाइट विजिबल होगा, ब्लू लाइट। तो due to scattering of light, यानी ऑप्शन सी जो है हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है, आ रहा समझ में? नेक्स्ट है, when light ray enters the eye most of the refraction occurs by the, ये बात मैंने पहले क्वेश्चन में ही बता दिया था कि कॉर्निया से मैक्सिमम रिफ्रैक्शन होता है, यानी कि ऑप्शन बी जो है आउटर सरफेस ऑफ कॉर्निया वो क्या होगा, सही होगा। क्लियर है, मैक्सिमम रिफ्रैक्शन कहाँ से होता है, कॉर्निया से ही हो जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट 24 है, the focal length of eye lens increases when eye muscles, तो फोकल लेंथ कब इंक्रीज होगा, जब आई मसल क्या होगा हमारा, रिलैक्स होगा। रिलैक्स होगा तो हमारा आई लेंस थिनर होगा, और थिनर होगा तो उसका फोकल लेंथ क्या होगा, बढ़ जाएगा, यानी ऑप्शन ए जो है हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, when white light enters glass prism from air the angle of deviation is least 4। तो हमें पता है कि जब वाइट लाइट एंटर करता है प्रिज्म में तो वो 7 कलर्स में टूटता है, सबसे नीचे भी होता है और सबसे ऊपर आर होता है। और एंगल ऑफ डेविएशन क्या होता था, एक्चुअल इंसिडेंट रे और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का एंगल। तो सबसे ज़्यादा डिफ्लेक्ट कौन किया है, भी। तो सबसे ज़्यादा डिफ्लेक्शन किसका होगा, एंगल ऑफ डेविएशन किसका हो जाएगा, वी का, यानी कि वायलेट लाइट का सबसे ज़्यादा। और सबसे कम पूछता है तो क्या बोलते हैं हम लोग, रेड लाइट का। रेड लाइट का सबसे कम होता है एंगल ऑफ डेविएशन। और यहाँ पे भी हम लोग एक कंसेप्ट पढ़ते थे कि एंगल ऑफ डेविएशन जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके साथ, वेवलेंथ और स्पीड के साथ। तो हमें पता है रेड का वेवलेंथ ज़्यादा होता है तो उसका एंगल ऑफ डेविएशन कम होगा, और वायलेट का सबसे कम होता है तो उसका एंगल ऑफ डेविएशन सबसे ज़्यादा होगा। क्लियर है, आया समझ में? होप आप लोग को video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया होगा तो video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरा आगे आने वाले हर video का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.